अस्सलाम वालेकुम and welcome to my channel YummY food with SaNa. आज मैं आपके साथ एक Paneer की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। हम बनाने जा रहे हैं Shahi Paneer. तो चलिए देखते हैं इस रेसिपी को। तो सबसे पहले हम करेंगे Paneer को फ्राई। तो यहाँ मैंने एक कढ़ाई में तकरीबन चार बड़े चम्मच तेल गरम कर लिया है। अब एक एक करके मैं इसमें मेरे Paneer के पीसेस ऐड करूँगी। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने कैसे cubes में Paneer को काट लिया है। मैंने यहाँ पाव किलो Paneer का इस्तेमाल किया है। जैसे ही हमारा Paneer एक साइड से ब्राउन हो जाएगा हम इसे पलट देंगे और इसे दूसरी साइड से भी अच्छे से ब्राउन होने तक पका लेंगे। तो सभी Paneer के पीसेस को हमने पलट दिया। अब हम इसे दूसरे साइड से भी अच्छे से ब्राउन होने तक पका लेंगे। तो Paneer के पीसेस हमारे दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और बाकी के बचे हुए Paneer के पीसेस को भी हम फ्राई कर लेंगे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक। तो ये देखिए हमने सारे Paneer के पीसेस को अच्छे से फ्राई कर लिया है और कितना अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर इस पे आया है। अब हम करते हैं इसकी ग्रेवी की तैयारी। तो वही सेम कढ़ाई में जिसमें हमने Paneer फ्राई किया था, मैंने एक चम्मच देसी ghee डाल दिया। जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें डालेंगे दो तेज़पत्ता, आठ से दस काली मिर्च और एक चम्मच ज़ीरा। अब हम इसमें डालेंगे प्याज और हरी मिर्ची का पेस्ट। तो यहाँ मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए थे और तकरीबन चार हरी मिर्ची ली थी और मैंने इसे पीस के इसका एक पेस्ट बना लिया। अब हम ये पेस्ट इसमें डाल देंगे और इसे तकरीबन एक से दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे ताकि जो प्याज का कच्चापन है वो हल्का सा निकल जाए। प्याज को हल्का सा भूनने के बाद हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ मैंने दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया। अब अदरक लहसुन के पेस्ट को भी हम प्याज के साथ अच्छे से भून लेंगे ताकि इसकी कच्ची स्मेल निकल जाए और ये अच्छे से भुन जाए। तो ये देखिए प्याज और अदरक लहसुन अच्छे से भुन गए हैं। अब हम इसमें हमारे बाकी के मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर डालेंगे, क्वार्टर टी स्पून हल्दी और एक चम्मच हम इसमें नमक डालेंगे। सभी मसालों को प्याज के साथ अच्छे से भून लेंगे। एक से दो मिनट हम इसे भूनेंगे स्लो से मीडियम फ्लेम पे ताकि इसका ऑयल हल्का हल्का सा सेपरेट होने लगे। ये देखिए मसाला अच्छे से हमने भून लिया है और इसमें से हल्का हल्का ऑयल भी निकलने लगा है। अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटो की प्यूरी। तो यहाँ मैंने दो टमाटर लिए थे, उसे मैंने पीस के ऐसे पेस्ट बना लिया है। टमाटर की प्यूरी को भी हम बाकी के मसाले के साथ अच्छे से भून लेंगे। तो ये देखिए टमाटर एकदम अच्छे से भुन गया है और हल्का हल्का सा तेल भी छूटने लगा है मसाले का। अब हम इसमें डालेंगे हमारे बाकी के बचे हुए ingredients. तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे दही। तो यहाँ मैंने दो चम्मच भर के इसमें दही डाल दी है। साथ ही में हम इसमें डालेंगे ये काजू का पेस्ट। तो मैंने तकरीबन पंद्रह काजू लिए थे और उसे मैंने क्वार्टर कप दूध में भिगो दिया था और उसे दूध के साथ ही पीस के उसका पेस्ट बना लिया। दही और काजू के पेस्ट को हम मसाले में एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे मलाई। तो यहाँ मैंने चार बड़े चम्मच मलाई ली है। ये दूध के ऊपर जो मलाई जमती है मैंने वही मलाई का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास Fresh cream है तो आप Fresh cream भी डाल सकते हैं। मलाई डालने के बाद हम इसे मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और इसे तकरीबन तब तक पकाएंगे जब तक इसमें एक उबाल नहीं आ जाता। तो जैसे ही इसमें उबाल आने लगेगा हम मसाले को कवर कर देंगे और इसे स्लो फ्लेम पे 10 मिनट तक पकने के लिए छोड़ देंगे। तो 10 मिनट हो गए हैं, अब हम हमारे मसाले को चेक करते हैं। तो ये देखिए मसाला अच्छे से पक गया है, जैसे कि आप देख सकते हैं सारा तेल सरफेस पे आ गया है। इसका मतलब ये है कि मसाला अच्छे तरीके से भुन गया है। अब हम इसको एक बार अच्छे से करेंगे मिक्स और इसमें ऐड करेंगे हमारे फ्राइड किए हुए Paneer. तो फ्राइड Paneer को हम ग्रेवी में ऐड कर लेंगे। अब ये ऑप्शनल है, अगर आपको फ्राइड Paneer डालना है तो आप फ्राइड डालिए, अगर आपको ऐसे ही डालना है तो आप इसे ऐसे भी डाल सकते हैं। बट मुझे फ्राइड किए हुए Paneer ज़्यादा अच्छे लगते हैं इसलिए मैंने फ्राई किया है। Paneer डालने के बाद हम इसे ग्रेवी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे 2 मिनट के लिए ऐसे ही मसाले में पकने के लिए छोड़ देंगे ताकि Paneer में मसाले का सारा फ्लेवर्स अच्छे से आ जाए। तो 2 मिनट हो गए हैं, अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो यहाँ मैंने तकरीबन आधा कप पानी इसमें डाल दिया है। अब आपको जितनी थिकनेस चाहिए ग्रेवी की आप उसके अकॉर्डिंग इसमें पानी डाल सकते हैं। मुझे हल्की सी गाढ़ी ग्रेवी चाहिए इसलिए मैंने इसमें सिर्फ हाफ कप पानी डाला है। पानी डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसमें एक बॉईल आने देंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ 1 चम्मच Garam masala और साथ ही में ये कसूरी मेथी। मैंने 1 बड़े चम्मच कसूरी मेथी को तवे पे हल्के से भून लिया था। कसूरी मेथी और Garam masala डालने के बाद हम इसे अच्छे से ग्रेवी में मिक्स कर लेंगे और जैसे ही हमारी ग्रेवी में बॉईल आने लगेगा या उबाल आने लगेगा हम इसे कवर करके 5 से 7 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। तकरीबन 7 मिनट हो गए हमारी ग्रेवी को पकते हुए। अब हम इसे चेक कर लेंगे। तो ये देखिए ग्रेवी हमारी पूरी तरीके से पक चुकी है, ऑयल भी कैसे सरफेस पे आ गया है। बस अब एक बार हम इसे करेंगे अच्छे से मिक्स और इसमें लास्ट में हम ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो हमने हरा धनिया ग्रेवी पे डाल दिया है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी ग्रेवी अब पूरी तरीके से रेडी है, यानी कि हमारा Shahi Paneer अभी बन गया है। हम गैस को करेंगे बंद और इस मज़ेदार सी Shahi Paneer की ग्रेवी को करते हैं डिश आउट। तो ये देखिए हमारा Restaurant Style Shahi Paneer बिल्कुल रेडी है। मैंने इसे प्लेट में डिश आउट कर लिया है। जैसे कि आप देख सकते हैं कितनी लाजवाब दिख रही है। ये बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इसे लच्छा पराठे या तंदूरी रोटी के साथ खाइएगा, ये उसके साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आप भी मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल YummY food with SaNa को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।